चलिए दोस्तों, आज हम लोग इस video में कक्षा दसवीं विज्ञान का अध्याय एक पढ़ने वाले हैं। तो अध्याय एक का नाम क्या है? रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन। तो केमिकल रिएक्शन क्या होता है, रासायनिक अभिक्रियाएं किसे बोलते हैं? तो हमने कक्षा नौवीं में पढ़ा था, पहले ही पाठ में था, उसमें भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन दो चीज़ें थी, है ना। तो जो रासायनिक परिवर्तन होता है उसी को अभिक्रियाओं में दर्शाना ही रासायनिक अभिक्रियाएं कहलाते हैं। अर्थात ऐसे परिवर्तन जिनमें नए गुणों वाले पदार्थों का निर्माण होता है रासायनिक अभिक्रियाएं कहलाती हैं। ऐसे परिवर्तन जिनमें नए गुणों वाले पदार्थों का निर्माण होता है रासायनिक अभिक्रियाएं कहलाती हैं। तो रासायनिक अभिक्रियाओं में, एक सेकंड रुकिएगा, रासायनिक अभिक्रियाएं में मुख्य रूप से दो चीज़ें होती हैं। एक होता है अभिकारक और दूसरा होता है उत्पाद। अभिकारक और उत्पाद दो चीज़ें होती हैं, ठीक है ना। अभिकारक और उत्पाद, ये रासायनिक अभिक्रियाएं में दो चीज़ें होती हैं। दो चीज़ें होती हैं, अभिकारक एवं उत्पाद। तो अभिकारक मिलकर के नई चीज़ों का निर्माण करते हैं जिसे उत्पाद कहते हैं, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट। जब कोई चीज़ें मिलती हैं और नई चीज़ें बनाती हैं, जो चीज़ रिएक्शन के पहले, अभिक्रिया के पहले होती है उसको अभिकारक बोलते हैं, और उस अभिक्रिया के संपन्न होने के बाद जो नई चीज़ बनती है उसको उत्पाद या प्रोडक्ट कहते हैं, ठीक है। हमारे आसपास के दैनिक जीवन में कुछ चीज़ें हैं जो जिसको हम लोग देखते रहते हैं, वो रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण में समझ सकते हैं। जैसे श्वसन हो गया, श्वसन श्वसन क्या होता है? श्वसन होता है जैसे हम लोग कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज हो गया, उसको क्या करते हैं, सरल रूपों में तोड़ा जाता है, है ना। ऑक्सीजन के प्रेजेंस के माध्यम से क्या होता है, सरल रूपों में तोड़ा जाता है, अर्थात सी ओ टू और एच टू ओ में टूटता है और उसके बाद हमको बहुत सारी एनर्जी मिलती है, ठीक है ना। एक, एक ग्लूकोज के टूटने पर ऑक्सी शोषण जब होता है कितनी एनर्जी मिलती है, अड़तीस A T P, thirty eight A T P energy प्राप्त होती है। उसी एनर्जी के द्वारा हम लोग अपने क्रियाकलाप करते हैं, सारे कामों को करते हैं, ठीक है। उसके अलावा तो ये श्वसन हो गया। उसके अलावा हम लोग देखते हैं लोहे में जंग लग जाता है ना, कोई लोहा है उसको खुले में छोड़ दो, कुछ दिनों बाद वो नमी और ये वायुमंडल में जो ऑक्सीजन है उसके संपर्क में आकर के क्या होगा, वो संक्षारित होने लगेगा, अर्थात उसमें जंग लग जाएगा, ठीक है। उसके अलावा हम लोग देखते हैं दूध है, दूध से दही जम जाता है ना, ये भी एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। इस तरह से बहुत सारे रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण हम लोग दैनिक जीवन में डेली देखते रहते हैं, ठीक है। तो रासायनिक परिवर्तन कई तरह के हो सकते हैं, जैसे कि अवस्था में परिवर्तन हो जाता है ना, कोई अवस्था है एक स्टेज से दूसरी स्टेज में परिवर्तित हो गई है ना। दूसरा है रंग में परिवर्तन हो सकता है, तापमान में परिवर्तन हो सकता है ना, कई परिवर्तन इसमें हो सकते हैं, ठीक। तो ये होता है रासायनिक अभिक्रियाएं। अब रासायनिक एवं समीकरण है, समीकरण किसे बोलते हैं, रासायनिक समीकरण किसे बोलते हैं? तो रासायनिक समीकरण होता है जो रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं, है ना, इन्हीं रासायनिक अभिक्रियाओं को उनके सूत्रों के रूप में या प्रतीक चिन्हों के रूप में, साथ ही उनके अवस्थाओं को प्रदर्शित करना क्या कहलाता है, रासायनिक समीकरण कहलाता है। अर्थात ये जो अभिकारक है और उत्पाद है, इनको इनके प्रतीक चिन्हों के रूप में निरूपित करना। जैसे मान लो हमने पढ़ा कि हमने पढ़ा ऑक्सीजन और साथ में हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलती है और क्या बनता है, पानी, ये हम लोग जानते हैं। तो इसी को प्रतीक चिन्ह के रूप में प्रदर्शित कर देना क्या कहलाएगा, रासायनिक समीकरण कहलाएगा। हाइड्रोजन को H2 से निरूपित करेंगे, ऑक्सीजन को O2 से, ये दोनों मिलके क्या बना देगा, H2O, ठीक है। अब देखिए तो ये जो H2O बना, इसको हम लोग क्या करेंगे, बैलेंस करेंगे। क्या करेंगे, समीकरण को संतुलित करेंगे। संतुलित करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ दो हाइड्रोजन है, इधर दो हाइड्रोजन निकला, ठीक है, इधर दो ऑक्सीजन है लेकिन इधर एक ही ऑक्सीजन निकल रहा है, है ना। तो इस ऑक्सीजन को हमको बराबर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम दो लगा देंगे। अब यहाँ दो जब लग गया तो हमारे ऑक्सीजन दो इधर कंप्लीट हो गया, इधर भी दो है, ठीक है, एकदम बराबर है। लेकिन हाइड्रोजन की संख्या यहाँ दो है, लेकिन यहाँ दो दूना चार हो गई, यहाँ चार हाइड्रोजन हो गई। अब ये बैलेंस बिगड़ गया, तो हम इसके लिए यहाँ भी दो लगा देंगे। अब टू एच टू, चार एच एच हाइड्रोजन भी हो गए, चार हाइड्रोजन इधर हैं, दो ऑक्सीजन इधर है, दो ऑक्सीजन इधर है, अर्थात ये बैलेंस हो गया। मतलब जितने अभिकारक हैं उतने ही उत्पाद हैं। हम ये रासायनिक समीकरण को संतुलित क्यों करते हैं, क्यों संतुलित करते हैं? क्योंकि हमने कक्षा नौवीं में ही पढ़ा है द्रव्यमान संरक्षण का नियम। द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या बोलता है कि द्रव्य को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है ना ही नष्ट किया जा सकता है ना। पदार्थ को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है ना ही नष्ट किया जा सकता है, उसके केवल एक रूप का दूसरे रूप में परिवर्तन हो सकता है। यही होता है द्रव्यमान संरक्षण का नियम, है ना। इसीलिए मतलब कि जितने हमारे पास अभिकारक हैं सेम उतना ही उत्पाद होगा, जितना अभिकारक का द्रव्यमान है उतना ही उत्पाद का द्रव्यमान होगा, उसमें कम ज़्यादा नहीं हो सकता। हमारे पास इधर चार हाइड्रोजन के अणु थे, इधर भी हमको चार ही हाइड्रोजन मिलेंगे, इधर दो ऑक्सीजन थे, इधर भी हमको दो ऑक्सीजन ही मिलेंगे, ना तो कम होगा और ना ही बढ़ेगा, ठीक है ना। <clears throat> ऐसे ही कोई और भी एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, जैसे एक ले लें हम आयरन हो गया एफ ई, इसकी क्रिया हो जाती है किससे, पानी के साथ, एच टू ओ के साथ। तो हमारा उत्पाद क्या बनेगा इधर, F E three O four, क्या बनेगा, F E three O four, साथ में क्या निकल जाएगा, एच टू, हाइड्रोजन बाहर निकल जाएगा। अब देखो इसको बैलेंस हम लोग कर लेंगे, तो इधर एफ ई थ्री है, इधर एफ ई एक ही है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इधर भी थ्री लगा देंगे। अब थ्री एफ ई हो गया, इधर भी थ्री एफ ई बराबर हो गया, लेकिन इधर हाइड्रोजन दो है, इधर भी दो, दो है, बराबर है, लेकिन ऑक्सीजन की संख्या यहाँ चार है, यहाँ पे केवल एक ऑक्सीजन है, तो हम लोग यहाँ चार हाइड्रोजन लगा ऑक्सीजन लगा देंगे, यहाँ पे चार। तो अब चार ऑक्सीजन, चार ऑक्सीजन यहाँ तो बराबर हो गई, लेकिन बैलेंस फिर भी बिगड़ गया, क्योंकि हाइड्रोजन यहाँ आठ हो गया, लेकिन यहाँ हाइड्रोजन कितने हैं, दो ही हैं, है ना। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी चार लगा देंगे, ठीक है। अब हमारा समीकरण बैलेंस हो गया, इधर तीन आयरन, <clears throat> इधर भी तीन आयरन, इधर आठ हाइड्रोजन, इधर आठ हाइड्रोजन, यहाँ पे चार ऑक्सीजन, यहाँ भी चार ऑक्सीजन। हमारा अब समीकरण ये बैलेंस हो गए दोनों, ठीक है ना। तो इसलिए हम समीकरण को संतुलित भी करते हैं। अभी हम इस पाठ की भूमिका पढ़ रहे हैं, इसके बाद डिटेल्ड में इस पाठ के बारे में हम पढ़ेंगे अच्छे से, तो उसमें आपको सब डिटेल में समझाया जाएगा कि रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे करते हैं। आज हम शॉर्ट में इस पूरे चैप्टर की सिनेप्सिस देख रहे हैं, ठीक है। अब हम लोग आगे चल के देखते हैं इसके रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार के बारे में। रासायनिक अभिक्रियाएं कितने प्रकार की होती हैं। <clears throat> डस्टर कहाँ है वो? रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार हम लोग देखते हैं। रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार के बारे में। तो रासायनिक अभिक्रियाएं कई प्रकार की होती हैं, है ना। इनके संपन्न होने के तरीकों के आधार पर इनको कई प्रकार में विभाजित किया गया है। तो पहली होती है sanyojan abhikriya. कौन सी? sanyojan abhikriya. पहली होती है संयोजन। sanyojan abhikriya क्या होती है? तो ऐसी अभिक्रिया जिसमें एक से ज्यादा अभिकारक, एक से ज्यादा अभिकारक मतलब दो या दो से ज्यादा, है ना। तो एक से ज्यादा अभिकारक मिलते हैं और नए उत्पाद का निर्माण करते हैं। एक से ज़्यादा अभिकारक मिलते हैं और नए उत्पाद का निर्माण करते हैं, ऐसी अभिक्रिया को sanyojan abhikriya कहते हैं। अर्थात कोई मान लो ए है अभिकारक और बी है अभिकारक, ए और बी ये दोनों मिलते हैं और एक तीसरे सी अभिकारक का, सी उत्पाद का निर्माण करते हैं। ए अभिकारक और बी अभिकारक मिलते हैं और सी नाम के उत्पाद का निर्माण करते हैं, ठीक है ना। जैसे हम लोग कोई एक एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे मान लीजिए कार्बन हो गया, ये ऑक्सीजन के साथ मिलता है, तो क्या बना दिया? CO2। कार्बन मिला ऑक्सीजन के साथ और CO2 बना दिया नया उत्पाद, ठीक है। उसी प्रकार से अभी हमने जो पहले देखा था हाइड्रोजन मिला ऑक्सीजन के साथ, क्या बना दिया? H2O, H2O का निर्माण कर दिया, ठीक है। यहाँ बैलेंस कर दो, बस हो गया। Two H two plus O two equal to two H two O. तो इसे sanyojan अभिक्रिया, sanyojan अभिक्रिया क्या होती है? ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो अभिकारक मिलकर के किसी तीसरे उत्पाद का निर्माण करते हैं, नए उत्पाद का निर्माण करते हैं, उसे sanyojan अभिक्रिया कहा जाता है, ठीक है। दूसरी अभिक्रिया हम लोग देखते हैं। दूसरी अभिक्रिया है वियोजन, viyojan अभिक्रिया। कौन सी है? viyojan अभिक्रिया। तो ऐसी अभिक्रिया जिसमें कोई एकल अभिकारक है। कैसा अभिकारक है? एकल या सिंगल। कैसा है? एक ही अभिकारक है, और वो अभिकारक टूट जाता है और टूट करके या वियोजित होकर के एक से ज़्यादा नए अभिकारकों का, उत्पादों का निर्माण करता है, उसे viyojan अभिक्रिया कहते हैं। जैसे ए हो गया, मान लो कोई अभिकारक है, ये टूटता है और बी और सी नाम के दो नए उत्पादों का निर्माण करता है। ए अभिकारक था, ये टूट गया और दो नए उत्पाद बने जिनका एक का बी नाम है और दूसरे का सी नाम है, ठीक है ना। तो viyojan अभिक्रिया क्या होती है? ऐसी अभिक्रिया जिसमें कोई एक अभिकारक या एकल अभिकारक टूट करके या वियोजित होकर के नए दो, एक से मतलब ज़्यादा, दो या दो से ज़्यादा, है ना, एक से ज़्यादा, एक नहीं होना चाहिए, एक कौन है? अभिकारक है, तो एक से ज़्यादा नए उत्पाद जब बनेंगे तो उसको क्या बोलेंगे? viyojan अभिक्रिया, ठीक है ना। इसका हम एक उदाहरण ले सकते हैं, जैसे हो गया सी ए सी ओ थ्री, क्या हो गया? C A C O three, calcium carbonate. तो ये टूट गया और क्या बना दिया? C A O plus C O two, C A O और सी ओ टू का निर्माण कर दिया, ठीक है ना। इसी तरह से ए जी सी एल टू है, क्या है? ए जी सी एल टू, ये टूट गया तो क्या बना दिया? क्या बनाएगा ये? ए जी और साथ में सी एल टू, क्या बनाएगा? ए जी और सी एल टू, ठीक है ना। हम्म, ए जी सी एल टू टूट करके ए जी सी एल टू का निर्माण कर दिया, ठीक है। इसी तरह से आगे हम लोग देखेंगे तीसरी अभिक्रिया के बारे में, जिस जो अभिक्रिया का प्रकार है, पहला हो गया sanyojan अभिक्रिया, दूसरा viyojan अभिक्रिया, तीसरी कौन सी? visthapan abhikriya.
तीसरी है visthapan abhikriya, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो visthapan abhikriya किसे कहते हैं? visthapan abhikriya ऐसी अभिक्रिया होती है जिसमें किसी अभिकारक से, किसी अभिकारक से उसके तत्वों को या आयनों को क्या कर दे, कोई दूसरा अभिकारक विस्थापित कर दे, है ना, उसके स्थान से हटा दे, ठीक है, इसको बोलेंगे visthapan abhikriya. उदाहरण के लिए क्या हम समझ सकते हैं, एफ ई है, एफ ई ने क्या किया, सी यू एस ओ फोर, ये एक अभिकारक था, इससे क्या किया इसने, सी यू को हटा दिया और F I S O four नया कंपाउंड बन गया और सी यू क्या हो गया, बाहर हो गया, सी यू बाहर हो गया। तो इसे क्या बोलेंगे, visthapan abhikriya. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कोई जब ज़्यादा सक्रिय परमाणु है, कैसा है, ज़्यादा सक्रिय है, तो ये इसको हटा देगा, अपने से कम सक्रिय वाले को हटा देगा। अगर यहाँ F I S O four होता और सी यू इससे रिएक्शन करता तो सी यू इसको नहीं हटा सकता। क्यों? क्योंकि इसकी सक्रियता इसकी अपेक्षा कम होती है, ठीक है। सक्रियता श्रेणी हम लोग देख लेंगे बाद में, है ना, अलग से वीडियो में सक्रियता श्रेणी हम लोग देख लेंगे, सबसे ज़्यादा सक्रिय कौन है, कौन किसको हटा सकता है, कौन किसको नहीं हटा सकता, ठीक है ना। अब इसके अलावा चौथी अभिक्रिया कौन सी होती है, द्विविस्थापन अभिक्रिया। कौन सी होती है, डबल डिस्प्लेसमेंट या डिस्प्लेसमेंट। कौन सी, द्विविस्थापन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें अभिकारकों के बीच, ऐसी अभिक्रिया जिनमें अभिकारकों के बीच, मतलब एक से ज़्यादा अभिकारक है, है ना, अभिकारकों के बीच आयनों का, आयनों का परस्पर आदान प्रदान होता है ना, मतलब दो अगर अभिकारक हैं तो एक का इधर आ जाएगा, एक का इधर, ठीक है ना, क्लियर है ना। आयनों के बीच क्या हो जाएगा, आदान प्रदान हो जाएगा, इसको क्या बोलेंगे, द्विविस्थापन। जैसे मान लो यहाँ पे ए है, ए के साथ बी जुड़ा हुआ है, ठीक है, यहाँ सी है, यहाँ डी जुड़ा हुआ है, तो इसमें क्या होगा, ए बी और सी डी, ये दो अलग अलग हैं अभिकारक, तो ए किससे जुड़ जाएगा, ए जुड़ जाएगा सी के साथ और बी जुड़ जाएगा डी के साथ, इस तरह से उत्पाद बना देगा, ठीक है ना। जैसे इसका उदाहरण हम लोग समझ सकते हैं, N A two S O A four, N A two S O A four, ये किससे जुड़ रहा है? ये मिल रहा है किससे? B A C L two, B A C L two से। N A two S O four किससे क्रिया कर रहा है? B A C L two से। तो इसमें क्या होगा? S A S O four जो है वो बी ए के सिक्स के साथ रिएक्शन कर देगा, तो क्या बना देगा? B A S O four, B A S O four है ना, बैरियम सल्फेट को बना देगा ये, है ना, और सोडियम के साथ अलग हो जाएगा, ठीक है। अभी जो सोडियम है ये इसके क्लोरीन के साथ क्रिया कर लेगा और क्या बना देगा? N A C L two लग जाएगा, ठीक है, टू एन ए सी एल, ठीक है। तो इसमें कुछ भी अलग नहीं हुआ, इन दोनों ने क्या किया, परस्पर अपना स्थान अलदा बल्दी कर ली, ठीक है ना, इसी को बोलेंगे द्विविस्थापन अभिक्रिया, ठीक है। इसी प्रकार से एक और अभिक्रिया होती है जिसको हम लोग अपचयन और उपचयन अभिक्रिया के नाम से जानते हैं। क्या होती है? अपचयन और उपचयन अभिक्रिया। अपचयन एवं उपचयन अभिक्रिया। तो अपचयन एवं उपचयन अभिक्रिया क्या होती है? तो उपचयन हम लोग पहले देखते हैं। उपचयन का एक नाम है ऑक्सीकरण, उपचयन को ऑक्सीकरण भी बोला जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो अपचयन या ऑक्सीकरण क्या होती है? तो ऐसी अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन जुड़ जाए, क्या हो, ऑक्सीजन इसके साथ जुड़ जाए, किसी अभिकारक के साथ ऑक्सीजन अगर जुड़ जाता है तो उसे क्या बोलेंगे? अपचय, उपचयन या उपचयन या ऑक्सीकरण अभिक्रिया। अथवा ऑक्सीजन ना जुड़े, हाइड्रोजन उससे बाहर निकल जाए, है ना, तो ऑक्सीजन का जुड़ना अथवा हाइड्रोजन का बाहर निकलना क्या कहलाता है? अप उपचयन या ऑक्सीकरण अभिक्रिया। और इसका उल्टा अपचयन क्या होता है? तो ऐसी अभिक्रिया जिससे ऑक्सीजन क्या हो, निकल जाए, जिसमें ऑक्सीजन निकल जाए, ऑक्सीजन का ह्रास हो जाए अथवा हाइड्रोजन उसमें ऐड हो जाए, हाइड्रोजन जुड़ जाए, तो उसे क्या बोलेंगे? अपचयन अभिक्रिया। अपचयन क्या होता है? हाइड्रोजन का जुड़ना अथवा ऑक्सीजन का ह्रास होना, क्या कहलाएगा? अपचयन। और उपचयन क्या होता है? ऑक्सीजन का जुड़ना अथवा हाइड्रोजन का ह्रास होना, ठीक है। हाइड्रोजन का इसमें क्या होगा? उपचयन में ह्रास होगा और इसमें हाइड्रोजन जुड़ेगा, इसमें ऑक्सीजन का ह्रास होगा, इसमें ऑक्सीजन जुड़ेगा, ऐड होगा, ठीक है। जैसे इसका उदाहरण हम लोग समझते हैं, कार्बन हो गया, कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ा, सी ओ टू बन गया, इसमें कार्बन से ऑक्सीजन जुड़ गया, मतलब एक ऐसी अभिक्रिया है, अप उपचयन या ऑक्सीकरण अभिक्रिया है, ठीक है ना। दूसरा उदाहरण हम लोग समझते हैं, सी यू ओ है, ठीक है, इसके साथ क्या हुआ, हाइड्रोजन के साथ ये रिएक्शन किया, ठीक है। जब ये हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करेगा तो Cu अलग हो जाएगा और पानी अलग हो जाएगा, ठीक है। तो ये कैसी अभिक्रिया का उदाहरण है? ये है अपचयन अभिक्रिया का। कैसी अपचयन अभिक्रिया का? अपचयन अभिक्रिया का। क्यों? क्योंकि इसमें से Cu क्या हो रहा है? अलग हो रहा है। Cu से ऑक्सीजन अलग हो रहा है, ऑक्सीजन का बाहर निकलना या हाइड्रोजन का जुड़ना क्या कहलाता है? अपचयन कहलाता है। तो इसमें कॉपर का क्या हो रहा है? कॉपर का अपचयन हो रहा है। इसमें कार्बन का क्या हो रहा है? कार्बन का उपचयन हो रहा है या ऑक्सी ऑक्सीकरण हो रहा है, ठीक है ना। एक अभिक्रिया होती है जिसे बोलते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया। क्या बोलते हैं? रेडॉक्स अभिक्रिया। तो रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है? तो रेडॉक्स अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया है जिसमें अपचयन और उपचयन, जिसमें अपचयन और उपचयन की प्रोसेस दोनों एक साथ होती है, जिसमें अपचयन और उपचयन दोनों एक साथ होता है, उसे रेडॉक्स अभिक्रिया बोला जाता है। रेडॉक्स अभिक्रिया किसे बोला जाता है? जिसमें अपचयन एवं उपचयन दोनों एक साथ होता है, उसे रेडॉक्स अभिक्रिया बोला जाता है, ठीक है ना। तो आशा है ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अब हम लोग आगे इसके डिटेल्ड वीडियो पढ़ेंगे, इसके क्वेश्चन आंसर भी देखेंगे, ठीक है। अभी ये भूमिका के लिए वीडियो था, इसको आप लोग एक बार अगर अच्छे से देख लोगे तो काफ़ी सरल हो जाएगा, ये चैप्टर पढ़ने में आसानी होगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।
मैं ना करूँगा।